हेलो दोस्तों मैं फिर से आपका आपके अपनी यूटूब चैनल मैस्विजन पर स्वागर करता हूं दोस्तों मैं बहुत दिनों से सोच रहा था मैं विडियो तो बनाता हूं और उसमें आपको कंटेंट प्रवाइड करता हूं बट मैंने सोचा कि जब मैं कंटेंट प्रवाइड करता हूं तो आप प्रैक्टिस कैसे करते होंगे मतलब उसके लिए आप बुक कौन से चूश करते होंगे तो मैं आज कुछ बुक्स बताऊंगा जिसका आप इस्तमाल अपने कंटेटिव और जाओं के लिए करते हैं तो वह बहुत ज़्यादा आपको helpful देगा ठीक है तो मैं कुछ बुक्स के नाम बताऊंगा उनसे आप जरूर प्रैक्टिस करें आपको बहुत ज़्यादा बेनिविट मिलेगा ठीक है और भगवान चा आपने अभी मैत शुरू किया है तो इसको आप पहले लगाना ही होगा फिर उसके बार आप बड़े लेबल वाले बुक्स को टेस्ट करेंगे ठीक है तो यह मेरे पास पूरानी बुक का 500 अबजेटिव क्वेस्चन इस समय तो मेरे को लग रहा है कि 97-100 प्लस वाले होगा च यससे आपको substitution ही देखना है, इसका बहुत ही Boring है मतलब बहुत ही ताइम टेकन वाला सолेशन है कि इससे आपको बस questions का सेट मिल जागा कि भया ऐसा-इस questions मुझे solve करना है ठेकिono यहां से बस आपको question देखना है और solve करना है solution आपकी teacher क्या होगा ना कि इस book क्या होगा क्यूंकि इसका solution बहुती बेकार है बेकार क्याने का मतलब कि एक बच्चा अगर इसे पढ़ना चाता है तो उसके लिए सही है लेकिन competitive अगिजाम में आपको जितना जल्दी हो सके वो तरीका आपको आना चाहिए तो यह वो तरीका इसमें प्रवाइड नहीं किया गया ठीक है तो इसमें बता देता हूं मैं कि कौन-कौन से chapters लिए गया है ठीक है इसमें आपको मिल लिए आएगा number system, LCM, SCF, simplification, power indices, answers, average ratio and proportion, percentage, profit and loss, discount, simple interest, compound interest, time and work, pipe and cistern, time and distance, boat and stream, sequence and series, algebra, trigonometry, geometry, mensuration, statistics and data interpretation and mislearnia ठीक है दो पहले आपको इर्दम beginner से हैं तो सबसे पहले आपको इसी को लगाना है इससे आपको solution नहीं रखना है इससे आपको बस question रखना है ठीक है और यह मेरी पास यह थोड़ी पुरानी book का ठीक है आपको पता है कि है नई book लेले चाहिए आपको पुरानी book हो तो आप वह है हमारे राकेश यादो सर की 2700 प्लस वाली book ठीक है इसको मैं अभी खुद लगा रहा हूं ठीक है और कीरन वाले को मैं लगा चुका हूं ठीक है इसको आपको पूरा detail में इससे पढ़ना है ठीक है दोस्तों कहीं ना कहीं हर book में थोड़ा error मीले गया कीरन में थोड़ा जारा error में लगा ठीक है उससे डरना नहीं है क्योंकि आप जब एक बार अपने teacher का notes पढ़ेंगे उसके बार question लगाएंगे तो आपको वहां पर समय में आ जागा कि question में error है कहां पर ठीक है इतना बात आपको समय में आएगा ठीक है तो इसलिए आपको डरना नहीं है और य सब्सक्राइबरatan पर्सेंटेज और अपरसेंटेज प्रॉफित और डिस्टेंश जमार्तरिए यहां इंग्णाटरीन से जमार्टरी एविजेशेश अरफीं प्रॉपर्सिटों पार्टर्शी पैक्सर एंड ऐलिगेसना सिंपलडेस्टा कंपाउडंड़्स टाम अनडवर भी मैं बता देता हूँ कि आप इसमें आप ट्रिकलोमेट्री को और जमेट्री को इससे ना सॉल्व कि दिया गया उसके लिए आपके पास अभिने सर्मा की बुग होगे तो अच्छी बात है नहीं होगा तो किसी दोस्त का लेके फोटो श्रेट करवा लेगा ठीक है ट्रिकलो ट्रिकलोमेट्री और जमेट्री सबसे बेश्ट अभिने सर्मा का है ठीक है बाकी और सब चीज का आपका अभिने सर्मा इनका बराबर है ठीक है अभिने सर्मा सर और आके से अलो सर के आपकी कंटेंड आपको बराबर लगवाग मुलेगा लेकिन जो ट्रिकलोमेट्री और का कॉंसेप्ट और अलजेबरा तीन चीज़ ट्रिग्मामेट्री जिए और अलजेबरा यह तीन चीज़ आपको अभिनेसर महाले बुक से ही करना है ठीक है कि उसमें जबर्दस कॉंसेप्ट है जबर्दस क्वेस्टन से अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप किसी अपने दोस्त का बुक लेकर फोटोशेट करवा लेजеगा ठीक है अब फिर भी नहीं है तो आपनेसर का कहीं से अलजेबरा ट्रिगमामेट्री और जीएमेट्री का आपको पीडियोफ मिल जाता है उनके क्वेस्टन के स्रेट का पीडियोफ मिल जैता है तोई आप डानलोड कर ल पीइंटु से एदक बिल्कुल लोगी कुछ आता है तो आप नीतु सीह का घर्वार वाली और उन क्या थेक्रुड यह आपका है volume 1 ठीक है तो यह सबसे पहले लेंगे आपको मालेगे कि एदम बिल्कुल grammar नहीं आता है तो आप इसको पूरा पहले पढ़ेंगे practice करेंगे ठीक है इसमें देखें क्या क्या दिया है अब आपको दिया है तो एकडम आप बिगनर्स है तो देखेंगे आप हिंदी वर्जन में बूले गया इंग्लिस वर्जन में बूले गया लेगे तो आप इंग्लिस में से विलोंग करते है तो आप इंग्लिस वर्जन लेगे अगर आप हिंदी मीडियम व्ला ले लगए हिंधी में ले ले लेंगे ठीक है इसदम इसनोनोन बेसिक से ही बताया है आपका जो कुछ लेवल हो जाता है तो practice के लिए आप क्या करेंगे केवल practice के लिए के लिए आप loosened की book उठाएंगे केवल practice के लिए loosened की इसमें भी आपको बहुत से errors मुलेंगे हूँ बहुत से इससे आपको बस प्रैक्टिस सेट लगाना है इसमें जितने वी क्वेस्टन्स दिया है प्रैक्टिस करने के लिए वह आपको ही लगाना है इससे थेवरी नहीं पढ़ना चीह हूं कि मैं आपको थोड़ा यहाँ पर बताना चाहता हूं जैसे मैं नाउन वाला चप्टर दीकता हूं तो नाउन वाला 51 पर फीच पे हैं तो मैं ईसको दिखा रहा हूं पर कैसा घल देहें udah देखीया नाउन है तो हम लोगयों जानते हैं का नाउन जो होता है countable हो रहता है और uncountable है एक मैं general से example ले रहा हूँ ठीक है एक countable होता है एक uncountable होता है तो countable में हम लोग क्या करते हैं common noun और collective noun को ही रखते हैं और uncountable में material noun और abstract noun को हम लोग रखते हैं ठीक है तो यह क्या किया है कि इसमें countable noun में proper noun को ही रख दिया है एञे प्र्वापर राउन को यह नहीं कोंटेबल लाउन बोलते हैं नहीं अंकांटेबल लाउन बोलते हैं ठीक है कर लिए गया उसके बाद केवल प्रैक्टिस के लिए थियोरी के लिए के लिए के लिए आप सागर पब्लिकेशन का ले लेंगे इसमें आपको क्वेस्टन्स अच्छे-अच्छे मिल जाएंगे और थोड़ा जो एरर रहेगा आप खुद समझ जाएंगे जब वोशेप्टर पर आपको पकड़ रहेगी ठीक है तो अगर पब्लिकेशन का यह आप पूरा सौल्व कर जाएंगे तो आपका रिजनिंग एलम बेस्ट हो जाए थियोरी इससे नहीं पढ़ना है आपको क्यों इससे आपको क्वेस्टन करना है ठीक है अब थियोरी के लिए आप किसी भी य कलेंडर क्यों किस तरह आपको कुछना कोई एरर मिल लिया ठीक है तितनी बात सौई भई तो इन सब बुक को आप प्रेक्टिस कीजिए दोस्तों बेस्ट आप लॉप फॉर एक्जामनीशन यह मेरा जन्यून रिवियो था अगर आप मेरी पढ़ाई हुए चीदि अच्छी कोई दोस्तेर पढ़ा है टेक जाहिं दोस्तों धन्यवा दोस्तों जाहिं द्याभार